हेलो प्यारे विद्यारतियों तो अड़ा पंजाबी स्कूल जूटूब चैनल ते सवागत है आज मैं तानू कम्प्यूटर साइंस जमात सत पार्ट पंज अब्यास हल करवामांगा इस तो पहला तुसे पार्ट पंज दे वीडियो देख चुके हो अते उमीद करदा हां के ए पार्ट चंगीतरा समझ चुके होगे चलो अब आज शुरू करदे हां सब तो पहला खाली थामा नमबर एक तस्वीर नूँ स्लेक्ट करन उपरांथ खाली थाम टैब दिखाई दिन्दा है फॉर्मेट पेज ले आउट इंसार्ट और व्यू इस दस ही उत्तर है फॉर्मेट नमबर दो अच्छी रैप टेक्स्ट करदे समय खाली थाम आप्शन वर्थ सकदे हां स्केर, बिहाइंड टेक्स्ट, टाइट और प्रोकत सारे रैप टेक्स्ट दा मतलब कि जदों भी आप हैं किसे टेक्स्ट वाले डाकुमेट देविच पिक्चर इंसर्ट करदे हां जा कोई शेप इंसर्ट करदे हां ता उस पिक्चर जाँ शेप दी जो सेटिंग किती यंदी है कि टेक्स्ट उस दे लेफ्ट होना चाहिदा है राइट होना चाहिदा है उपर निच्छे जाँ स्केर टाइप होना चाहिदा है जाँ फिर बिल्कुल उस दे क्लोज होना चाहिदा है ये सारी सेटिंग करदे हा ता इस दसाई उत्र है ससा उप्रोकत सारे क्योंकि रैप टेक्स्ट दे विच इस सारे आप्शन मयूद हन नमबर तिन तस्वीर देके से बेलोड इंदे पागनू होटाउन लई खाली था आप्शन दी वर्तों कीती जन्दी है क्राप, रोटेट, ग्रूप, कंप्रेस इस दसाई उत्र है क्राप क्योंकि क्राप जदों जूज कर दे हैं तो सलेक्ट किता एरिया बाज़दा है बाकी सारा एरिया ड्लीट हो जन्दा है नमबर चार, फॉर्मेट टैब दे अडिजेस्ट ग्रूप पिच हेट लिक्यां विच्चों खाली था आप्शन मजूद नहीं हों दी क्रेक्शन, रिमूव बैग्राउंड, आर्टिस्टिक एफेक्ट और पिक्चर स्टाइल इस दा साई उत्र है पिक्चर स्टाइल राइटल बार स्क्रोल बार इस दा साई उत्र है एड़ा स्टेटस बार बॉट्च टे उत्राँ वाले पर्शन पर्शन एक केड़ी आप्शन टैक्स्ट नूँ दो जाँ वद पागां विच वन दी है पेज ले आउट विच कॉलम आप्शन पर्शन दो केड़ी पेज ओरेंटेशन पेज नूँ होरिएंटली दिशा विच सेट कर दी है लेंड्सकेप किस ऑप्शन दी मदर नाल दो जाँ वाद तस्वीरां इस तरह एकठियां हो जन दी हन जिमें के ओ एक ही अब्जेक्ट होवे ग्रूप ओप्शन जिदो आसे पिक्चरां नूँ सलेक्ट करके या अब्जेक्ट नूँ सलेक्ट करके ग्रूप कर दे हां तो ओ सारे एक पिक्चर दी तरह बन जन दे हां उस तो बाद एक रसी किसे एक ते भी क्लिक कर दे हैं दा सारी पिक्चर एकठी जाने के पूरी दे पूरा ग्रूप एकठा सलेक्ट होंदा है पर्शन चार एमेस वर्ड दी केडी आप्शन दी वर्तो नल पिक्चर दी रंगा नू बदले जा सकदा है फॉर्मेट दे विच कलर कलर चे री कलर ऑप्शन दी वर्तो करते होए पिक्चर दी रंगा नू बदले जा सकदा है एमेस वर्ड दी केडी ऑप्शन दी वर्तो शब्दान दी गिंती करने किती जन्दी है वर्ड काउंट छोटे उत्रा माले पर्चन मार्जन की हुन्दे हान पेज मार्जन पेज देखना रहां आले दो आले शड़ी गई खाली था हुन्दी है असी मार्जन विच हैडर्ज, फूटर्ज अते पेज नंबर नो भी दाखिल कर सकदे हां डाकुमेंट दा मार्जन सेट करन ले असी पेज ले आउट टैब विच मार्जन अप्शन दिवर्थो कर सकदे हां मार्जन पेज दे चारे पासे उपर नीचे खब्बे अते सज्जे पासे सेट किते जा सकदे हां जिसनों आपना सिदा हाशिया विकेंदे हां कि कोई भी आपना डाकुमेंट क्यार कर दे हां उस दे साइड आं ते जो पेज दे खाली जगा शड़ी जन्दी है जिस तरह कि आपना पेपर लिख दे ता अपना साइड दे लाइन मार दे हां पिपर नो मोड़ देया का पैश्दे साइड दे कुछ नहीं लिखना उसनों मार्जन किया जन्दा है कंप्रेस पिक्चर तों तुसी की समझ दे हो कंप्रेस पिक्चर दी वर्तों साड़े डाकुमेंट विच दाखल कीतियां गिया तस्वीरां दा साइज क्टाउन ले कीती जन्दी है जे करनल साड़े डाकुमेंट दा साइज क्टाया जा सकदा है MS वर्ड तस्वीरां नवो कंप्रेस कर लए उन ना गाई रेजॉलुशन कॉल्टी कटादिनदा है आते तस्वीरां देक्राओ कीते खेतर नो मिटादिनदा है तस्वीरां नो कंप्रेस कर लए option picture tool format विच मेजूद हुनदा है compress करना जाने कि उसनों press करना उस दे size ने कुटा दना जेकर कोई भी picture अपनी 1MB दी है जेकर उन्हों अपना compress कर दे हाँ ता उस दा size 1MB तो कटके कुछ KVD विच बन जनदा है परशन 3, reset picture बारे लिखो जेकर उसी MS Word विच किसे तस्वीर विच कोई बदलाव जान फार्मेटिंग कर दे हाँ अते बाद विच इन तस्वीरां उपर किते गए बदलावा जान फार्मेटिंग नो ख़दम करना चाओं दे हाँ ता उसी reset picture option दी मज़द नाल एक अम कर सक दे हाँ reset picture option पिक्चर टूल्स पॉर्मेट टैब विच मज़ूद होंदा है पर्शन चार crop option की है MS Word विच क्रॉप option दी वर्तो नाल स्लेक्ट किती तस्वीर दे बेलोडे हिस्से नो हटाया जा सकदा है इस option पिक्चर टूल्स पॉर्मेट टैब विच मज़ूद होंदी है इस option नो क्लिक करनतो बाद स्लेक्ट किती गई तस्वीर दे किनारें उपर crop handle बन जान दे हाँ जिनना नाल तस्वीर नो असानी नाल crop किता जा सकदा है पर्शन पांच ओरेंटेशन तों तुसे की समझ दे हो उत्तर ओरेंटेशन आप्शन साड़े डाकुमेंट दे पेज दी खड़मी जान लेटमी दिशा नो निरदारित कर दी है MS वर्ड विच हेठा लिखें दो किसमा दे पेज ओरेंटेशन सेट किती जन दी है Portrait Orientation इस दा मतलब हुन्दा है Page No Vertical खड़मी दिशा विच सेट करना Landscape Orientation इस दा मतलब हुन्दा है Page No Horizontally लेटमी दिशा विच सेट करना इस तरह इस ते उपर दो ओप्शन मिल दे हैं Orientation दे विच जिदो क्लिक करोगे Page Layout चे जाके Portrait और Landscape पर्षेंच से पिक्चिर टूल्स फॉर्मेट टैब दे अच्छेश्ट गुप विच मज़ुद वक वक उप्जना दे ना लिखो फॉर्मेट टैब विच सब तो पहला गुरूप अच्छेश्ट गुरूप उन्दा है इस विच, हेठां देते हैं मुख options हुंदिया हन, corrections, color, artistic effect, compressed picture, change picture, reset picture, remove backgrounds. वड़े उत्रावाले पर्चन वाटर मार्क की हुंदा है, वर डाकुमेंट विच वाटर मार्क दाखल करन दे, step लिखो. वाटर मार्क ओ टेक्स्ट जान तस्वीर हुंदी है, जो डाकुमेंट टेक्स्ट दे बैग्राउंड आ उपर नजर रख आउंदी है, आम तोर ते इस दी वर्तो डाकुमेंट दा स्टेटस, ड्राफ्ट जां कॉन्फिदेंचियल आदे, मार्क करन ले किती यंदी है. वाड विच वाटर मार्क दाखल करन दे, स्टेप इस प्रकार हान, पेज लेयाउट टैब थे क्लिक करो, पेज बैग्राउंड ग्रूप विच वाटर मार्क ओप्शन ते क्लिक करो, अपनी जुरूरत नसार वाटर मार्क दे चोन करो, इस तरह इस विच वाटर मार्क लगा आया जंदा है कि पेज लियाओर दे विच फटर मार्क दे क्लिक करोगे जो नीचे अल्रेडी ये स्विच ड्राफ्ट टेंपलेट बने होई मिल दे हन जान तुसे इस तो बिना कस्टम वाटर मार्क चे जाके अपना नाम जा कुछ और लिखना चाहो लिख सकते हो तुसे यह अधर जुरूरत इसनों बना सकते हो जहां फिर कोई गैलरी विच फिक्चर लेने था वह भी स्लेक्ट करके उसनों भी बैक्ग्राउंड वर्टर मार्क देता हुड़ते रख सकते हो पर्चन दो MS Word दी Spelling आते Grammar चेक विशेशता उपर नोट लिखो उत्तर Spelling आते Grammar चेक विशेशता MS Word दी एक महत्तव पूर्ण विशेशता है इस option दी वर्टो नाल अची अपने डाकुमेंट नों गलती रहत बना सकते हो MS Word जाने के जो वेवी लाइन जाने के जो वेवी लाइन नाल दर्शाया जानता है MS Word इना गलती आनो ठीक करन दी स्विधा वी परदान करता है Is Come Lay View Review Tab विच स्पैलिंग और Grammar Option दी वर्टो किती जन्दी है Shortcut की F7 दी वर्टो नाल विच स्पैलिंग और Grammar Dialog Box ओपन करके गलती आनो ठीक किता जा सकता है जहां जिस स्पैलिंग दे उपर Red जहां Blue Line आरही है तुसी उपर Right Click कर दे हो Time View दे विच स्पैलिंग क्रेक्ट करनदा Option मिलदा है जहां दे स्पैलिंग जिस स्विच कनवर्ट करना चाहूं दे हां Suggestion भी मिल दी है और Grammar चेक करनदा Option भी स्विच मिलदा है इस तरह तुसी देख सकते हो कि स्पैलिंग जो Highlighted है इसनों अपना Change कर सकते है Suggested जे है Suggested अपनों अपने आप मिल जानता है कि इस दे विच T Miss से होनों अपना Highlighted लिखिया हो ऐसी स्विच T Missing के तरह स्विचिशन वर्ड मिल आ हुए है आप इसनों Change कर सकते है जहां फिर Ignore कर सकते है जहां इस दिता है कुछ और जो Crack इसनों कर सकते है Document नों Print करनदे Step लिखो जदों सड़ा Document पूरा हो जनता है तां अची Printer दे वर्टो नाल इसनों Print वी कर सकते है Document नों Print करनदे Step इस प्रकार हन File मिन्नू टैब उपर क्लिक करो Print Option क्लिक करो Print Window नजरावेगी इस स्विच्चों जुरूरत नसार Printing नाल सबंदित आप्शना पेजां दे रेंज Print कीते हैं जानवले कापियां दे गिंती आदी दी चोन करो Print बटन दे क्लिक करो जदों से Print Command दे वर्टो कर दे हां तां इस तरह दा आप्शन साड़े सामने आऊंदा है ये थे तुसी जिन्निया कापियां दे प्रिंट आउट करने हां वो स्लेक्ट किता जानदा है उस तो बाद Print सारे पेज करने हां जाँ पेज दी गिंती जित्थों लेकि जित्था के पेज टाइप प्रिंट करने हां उस तो बाद One Side करने हां Double Side करने हां Paper दा Size की है Orientation की है उस दा Margin की है और एक पेज दे एक शीर दे किन्ने पेज प्रिंट आउट करना चाओंदे हो ये सारी चाटिंग करने हां प्रिंट दे उपर क्लिक करने हां ता ओ डॉकुमेंट प्रिंट हो जानदा है इस वीडियो दे विच कोई भी पर्षन समझना आया होँए ता कमेंट बॉक्स विच लिखो एफ वीडियो तो नो किस तरह दे लगगी कि तुसी इस तरह दे वीडियो हो और चाओंदे हो ता कमेंट बॉक्स विच अपना सजाव जरूर देो इस वीडियो नो वद तो वद लाइक अथे अपनी कलास दे हर स्टूडेंट तेनल शेयर करो अथे चैनल नो सब्क्राइब करो ता कि अगे आउन वाले वीडियो दे नोटिफिकेशन तानो समय से मिल सकन तनवाद